फाइनली जो गूगल है यहाँ पे एंड्रॉइड को पूरी तरीके से बदल रही है और android 16 के अंदर बात करें तो फाइनली एक मेजर यूआई रीडिजाइन आने वाला है। अगर बात करें तो इससे पहले एंड्रॉइड 5.0 लॉलीपॉप के साथ material design आया था, फिर एंड्रॉइड 12 के साथ material you आया, लेकिन android 16 के साथ material 3 Expressive को लाने वाले। अगर बात करें material 3 Expressive में ऐसा क्या रहेगा तो ये ऑलरेडी जो material you design है ये उसी का ही एक एडवांस वर्जन है जिसके अंदर कुछ इंप्रूवमेंट किए गए हैं और इसके साथ ही नया लुक एंड फील दिया गया ताकि जो नई जनरेशन आ रही है ना उसके हिसाब से यूआई फंकी लगे, यूनिक लगे। यहाँ पे आपको नए टाइप के एनिमेशंस देखने को मिलेंगे। इसके साथ ही टाइपोग्राफी को इंप्रूव किया गया है, नई नई कलर थीम्स आती है उसको इंटीग्रेट किया जाएगा। इसके साथ ही लेआउट को चेंज किया जाएगा। इसके साथ ही इमोशन ड्रिवन यूएक्स उन्होंने बोला है, यानी कि एम्फेसाइज किया गया है इंस्पायरिंग इमोशन से, जैसे कम्युनिकेटिंग फंक्शन। इसके साथ ही इसके अंदर बोल्ड शेप और बोल्ड कलर्स को यूज किया गया है ताकि जो यूजर इंटरफेस रहता है वो काफी ज्यादा यूनिक और फंकी लुकिंग डिजाइन के साथ रहे। इसके साथ ही फ्लूइड और नेचुरल मोशन को रखा गया है, जो एनिमेशंस के अंदर फिजिक्स होती है उसको भी इंप्रूव किया गया ताकि इंटरेक्शन होता है बहुत ही ज्यादा जेन्युइन लगे और एनिमेशंस पहले से ज्यादा इंप्रूव करे। कुल मिला के बात है कि एक रिफ्रेश डिजाइन रखा गया है, यूजेबिलिटी को इंप्रूव किया गया है और इस चीज को material 3 Expressive कहा गया। और एक बात ये कि जो material 3 यूआई होगा ये सिर्फ और सिर्फ android 16 के अंदर रहेगा, इससे पहले वाले फोन्स में नहीं आएगा। और android 16 में भी ये अभी सिर्फ गूगल पिक्सल डिवाइसेस के साथ आएगा, उसके बाद धीरे धीरे कंपनीज इसको अडेप्ट करेंगी। लेकिन अब आप लोग बोलोगे कि अगर ऐसे गूगल के पिक्सल फोन्स के अंदर आएगा तो बाकी कंपनीज क्या? देखो गूगल वाले बाकी कंपनीज के साथ भी काम करेंगे और वो जो अपने यूआई होते उसके अंदर भी चेंजेस लाएंगे, जैसे सैमसंग अपने वन यूआई के अंदर, Xiaomi अपने हाइपर ओएस के अंदर, या फिर ओप्पो वन प्लस अपने कलर ओएस के अंदर भी चेंजेस लेकर आएंगे। और जो material 3 Expressive के डिजाइन एलिमेंट्स होते हैं ना, उन डिजाइन एलिमेंट्स को यहाँ पे रखा जाएगा, जिसके कारण जो दूसरे डिवाइसेस रहेंगे वहां पर भी चीज पहुंचेगी। और हाँ, इसका इंटीग्रेशन जो नई एप्स आएंगी उनके अंदर भी रहेगा, जैसे कि गूगल की जो नई एप्स आ रही है उनके यूआई के अंदर भी आप इस टाइप की चेंजेस यहाँ पर देख पाएंगे। फाइनली एक बड़ा मेजर रीडिजाइन आने वाला और एंड्रॉइड के अंदर जो हम कह रहे थे ना कि काफी लंबे समय से कुछ हुआ नहीं, बहुत बोरिंग सा है, तो उस चीज को यहाँ पे गूगल फाइनली फिक्स कर रहा है और android 16 के साथ एक नया स्टेप यहाँ पर आगे ले रहा है। लेकिन इसी के साथ ही बात करें तो android 16 के अंदर और भी ढेर सारे चेंजेस यहाँ पर करे गए, जिसमें से एक बात करें तो यहाँ पे चेंजेस करे गए हैं माइनर चेंजेस जो अंडर the hood है, यानी कि नॉर्मल एप्स नॉर्मल स्क्रीन और फोल्डेबल के साथ अच्छे तरीके से काम करेंगी। लेकिन एक जो बड़ा मेजर चेंज किया जा रहा है वो किया जा रहा है प्राइवेसी और सिक्योरिटी को लेकर। आप लोगों को मालूम है कई सारे एआई राइटिंग के टूल्स अवेलेबल है जहां पे कीबोर्ड के अंदर ही आपको एआई के अंदर राइटिंग के ढेर सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं, जिसका मतलब यहाँ पर है कि अगर आप कुछ भी यहाँ पर अगर टाइपिंग कर रहे हैं तो एआई के सजेशन वगैरह आएंगे। लेकिन हाँ, अगर आप कोई पासवर्ड वगैरह टाइप कर रहे हैं तो वो एआई उसे रजिस्टर या स्टोर ना कर ले आपके पासवर्ड को, प्राइवेसी का ध्यान में रखते हुए इस तरीके की चीजों को इनेबल किया गया ताकि कोई भी एआई राइटिंग की ऐप यहाँ पे आपका पासवर्ड इनडायरेक्ट तरीके से सेव ना कर ले। तो ये एक अच्छा फीचर है। इसके साथ ही स्पैम कॉल को डिटेक्शन और रोबोटिक वॉइस को भी डिटेक्ट करने के एआई इनेबल्ड फीचर डाले हैं ताकि जो स्कैम्स बढ़ रहे हैं आज के समय में उस चीज को यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा रोका जा सके। इसके साथ भी कोई भी इनकमिंग मैसेज आएगा तो एआई का यूज करके ये पता लगाना है कोई पोटेंशियल फ्रॉड या पोटेंशियल स्कैम तो नहीं हो सकता वो, और उनके लिंक्स को भी एनालाइज करना कि ये मलिशियस लिंक तो नहीं है जिसमें आप एक गलत वेबसाइट पर जाके आपके साथ कोई स्कैम किया जा सकता है, तो इस चीज का भी ध्यान रखा जाएगा। इसके साथ ही कोई भी ऐप अगर अनऑथराइज सिस्टम चेंज करती है तो उस चीज को प्रोटेक्ट किया जाएगा। और यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट प्रोटेक्शन को भी अच्छे तरीके से इनेबल किया जाएगा, यानी कि अगर मोबाइल फोन अगर आपका चोरी हो गया तो वो मोबाइल फोन सामने वाला कुछ यूज ही नहीं कर सकता, उसको पूरा फैक्ट्री रीसेट उसके लिए कर पाना काफी ज्यादा मुश्किल रहेगा। यानी कि फैक्ट्री रीसेट में भी एक्स्ट्रा लेयर ऑफ प्रोटेक्शन को इंटीग्रेट किया गया है जिससे आसानी से फोन रीसेट ना किया जा सके। तो ये कुछ इंटरेस्टिंग फीचर्स यहाँ पे इनेबल करें। लेकिन इसके साथ ही बात करें तो सिर्फ एंड्रॉइड की कहानी ही खत्म नहीं होने वाली, एंड्रॉइड के अंदर और भी एक मेजर चेंज आने वाला है और वो होगा Android XR का। अगर मैं Android XR के बारे में बात करें तो ये एक्सटेंडेड रियलिटी डिवाइसेस के लिए बनाया गया ऑपरेटिंग सिस्टम है, जिसको लेके जो पहला डिवाइस आएगा ये लोग सैमसंग के साथ मिला रहे हैं और सैमसंग का प्रोजेक्ट मुहान है जो एक हेडसेट के रूप में रहेगा। यहाँ पे देखा जाए तो जो क्वालकॉम की XR chip है वो इंटीग्रेट की गई है और जो सॉफ्टवेयर है वो एंड्रॉइड ने यहाँ पे डिजाइन किया है। और कुल मिला के आपको एक ऐसा यूजर इंटरफेस और ऐसा डिजाइन मिलेगा जो बिल्कुल ही आपके रियल वर्ल्ड के साथ कनेक्ट हो जाएगा। और हाँ, यहाँ पर भी material 3 Expresive को भी यूज किया जाएगा। इसके साथ ही यहाँ पे ऑलरेडी इसके SDK और एप्स की बनाने की लाइब्रेरीज को अवेलेबल किया जा रहा है। और अगर कोई भी डेवलपर के पास अगर मोबाइल फोन रिलेटेड ऐप है और उससे XR platform में वो ऐप पोर्ट करनी है तो उसके लिए भी फैसिलिटीज प्रोवाइड की जा रही है। तो यहाँ पर भी Android XR related यहाँ पे काम हुआ है। और इसके साथ ही material 3 Expresive के बारे में बात करें तो ये जो ui changes हुए ये सिर्फ और सिर्फ मोबाइल फोन तक लिमिटेड नहीं है, ये वेयर OS में भी लिमिटेड है, क्योंकि जो नेक्स्ट वेयर OS होएगा वहां पर उन्होंने कुछ चीजों का ध्यान रखा है और उसमें से तीन इंपॉर्टेंट चीजें हैं, यूजर इंटरफेस जो material 3 Expresive है, दूसरी चीज परफॉर्मेंस को बेटर किया जाएगा और तीसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज की वेयर OS की जितनी भी स्मार्ट वॉचेस आती थी सबके अंदर बैटरी लाइफ बहुत बेकार थी, तो वहां पर भी इंप्रूवमेंट आएगा नेक्स्ट वेयर OS से। इसके साथ ही गूगल टीवी वगैरह जो रहेंगे, यानी कि एंड्रॉइड टीवी हो गया, एंड्रॉइड ऑटो हो गया, यहाँ पे लोग जेमिनाई का डीप इंटीग्रेशन कर रहे हैं, यानी कि गूगल असिस्टेंट अब थोड़ा पुराना हो गया और हर जगह जेमिनाई और जेमिनाई लाइव को प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि हर एक फोन तक जेमिनाई के फीचर्स ज्यादा से ज्यादा डाले जा सके। और जिन मोबाइल फोन्स के अंदर AI capabilities अच्छी है वहां पे लोग जेमिनाई नैनो को भी सपोर्ट करेंगे, जिसका मतलब है कि मोबाइल फोन काफी सारे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के टास्क खुद कर पाएगा, यहाँ पे इमेज जनरेट वगैरह कर पाएगा और आसानी से कम्युनिकेशन के हिसाब से ये सारी चीजें हर एक मोबाइल फोन तक आ जाए, यहाँ पे काम किया जा रहा है। तो जेमिनाई के अंदर भी एक लाइव इंटीग्रेशन करना एक काफी अच्छा मूव था। इसके साथ ही बात करें तो एंड्रॉइड के अंदर कई सारे मेजर चेंजेस आ रहे हैं और देखा जाए तो एंड्रॉइड अपने आप को इस तरीके से इवॉल्व कर रहा है कि हर एक डिवाइसेस तक ध्यान से चले। जैसे कि आपको एग्जांपल देता हूँ, यहाँ पे वेयर OS के अंदर एंड्रॉइड है, इसके साथ ही जो एंड्रॉइड आप मोबाइल फोन में यूज करते हैं वो अच्छे तरीके से इवॉल्व हो रहा है। इसके साथ ही जो नए टाइप के वेयरेबल डिवाइसेस आएंगे जैसे XR devices आएंगे तो उस जगह के लिए भी एंड्रॉइड बहुत अच्छे तरीके से अपने आप को तैयार कर रहा है। लेकिन गूगल ने एक टेक टॉक के अंदर अपने एक AR glass को भी शोकेस किया था जिसके अंदर एक AR smart glass था। लेकिन इस तरीके के प्रोडक्ट आने में अभी थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लगेगा, लेकिन गूगल ऑलरेडी यहाँ पे उस चीज की तैयारी कर रहा है। अगली चीज यहाँ पर है कि एंड्रॉइड देखा तो टीवी के अंदर भी काम कर रहा है और अभी लेटेस्ट एंड्रॉइड TV OS 14 है, इसके साथ 15 वर्जन को स्किप करके डायरेक्ट 16 वर्जन पे भी जा सकते हैं। और इसी के साथ ही जो जेमिनाई रहेगा इसे हर जगह इंटीग्रेट करने की कोशिश कर रहे हैं, जैसे कि गूगल टीवी एंड्रॉइड टीवी हो गया वहां पे, एंड्रॉइड ऑटो हो गया वहां पे, या अगर आपकी वॉच वगैरह हो गई वहां पे।
हर जगह इस चीज को इंटीग्रेट किया जाएगा। और इस बार गूगल ये कोशिश करेगा कि एंड्रॉइड के अंदर जो ज्यादातर जो चीजें हैं ना वो आसानी से जल्दी से जल्दी इंप्लीमेंट की जा सके और लोगों को जल्दी डिलीवर की जा सके, और कंपनीज को भी रखा जाएगा कि जल्दी से जल्दी अपडेट के ऊपर भी काम हो। इसीलिए जून के महीने में ही इसका स्टेबल वर्जन यहाँ पे बहुत जल्दी आ सकता है, तो वो भी चीज रह गया देखने वाली। तो हाँ यार, कई सारी चीजें चल रही है मार्केट में और एंड्रॉइड भी अपने आप को तेजी से इवॉल्व कर रहा है, उसके अंदर भी नए चेंजेस आ रहे हैं। और भी देखा जाए तो हर एक कंपनी अपने अपने हिसाब से यूआई के अंदर चेंज करेगी और अपने ओएस को दूसरे से अलग बनाने की कोशिश करेगी। तो देखते हैं यार वहां पर ही किस तरीके से कहानी चलती। तो दोस्तों यार ये होती है कहानी नए android 16 की, material 3 Expressive की और क्या क्या नया आ सकता है यहाँ पे। आप लोग किस चीज का इंतजार कर रहे हो नीचे कमेंट बताओ। Thank you बने रहने के लिए। मैं आपको मिलता हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Good bye.